ओम सहनाववतु सहनव भुनक्तु सहवीर्यम करवावः तेजस्विनावधी तमस्तु माविद्विशावः ओम शांति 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 अध्य पहला दूसरा ही वल्ली बीस तक मंत्र हो गया हमारे और प्रसंग है कि यम्राज ने नचेकिता से कहा कि इसको सुनो सुन करके मनन करके पकड़ो अच्छे तरह से और निदिध्यासन करके रिलाइप करो तो उसके बाद उन्हों ने सुनाना शिरू कर दिया और आत्मा का नेचर सुनाएंगे बने निगेटिव एदिफ होगा आत्मा ऐसा नहीं वैसा नहीं तो हमने 80 लोग से देखा कि वो मरता नहीं है जन्मता नहीं है सब और पॉजिटिव जीतना बता सकते हैं कि निद्य है अंचेंजिंग ली निद्य है परहर उपर निद्य निद्य नहीं आज़र है पुराना है इसके कोई कॉज इफेक्ट में नहीं आता और 19 से में बला कि इसको जो मरना मारना और गलत है आग्यानी है इसके बाद बीसवा मंदर है अनो और अनिया नहीं बीसवा पर लिया होना है सुख्ष्मा से सुख्ष्मा है सभी जन्तों की गुहा में है और जब डिजायर्स नहीं होती सभी इंद्यों के प्रसाद से या हमने यहां तक बता दिया इक्की समंतर आशीनो दूरम रजती शयानो याति सर्वतहा कस्तम अदा मदं देवं मदन्यों ज्यातु मर्हती जैसे बता है अभी इसको छोड़ करके जो प्राकृत पुरुश है अंट्रेंड माइड अर्था जिन्में डिजायर्स है उनके लिए मिश्किल है यह भी बताना है मैंने साधना को इंफसाइज करना है कि डिजायर्स छोड़ने पुड़ेंगे और मन को ट्रेंड करने पड़ेंगे शुद्ध बना लेना पुड़ेगा उसके भी ना यह पॉसिबल नहीं है इसलिए ऐसी भाष्य में कह रहे हैं कैसा है खड़ा है पर दूर चला जाता है सोते हुए सरवत्र चला जाता है यानि गर्गुन सब्गुन ब्रह्मा एक साथ बता रहे हैं खड़ा यह का मतलब अचल है गतिहीन है किन्तु जो भी चीज कहीं जाती है आत्मा तो वहां पहले से और लेटा हुए मैंने अपने स्वरूप में है बिल्कुल किन्तु सरवत्र रहे है ऐसा निर्गुन सब्गुन ब्रह्मा का वरणंग कर रहे हैं यहां पर इस तरह से पहली वराया है अब मदा मदम देवो मद मने मस्त है इसमे मस्त है अपने आनंद में मस्त है पर इंतु उसको मद नहीं आए हुए हम लोग यह से इंटॉक्षिकेट होते व्यसान ही आए है स्वरूप के आनंद में मस्त है तर इसको गवंडर रूप जो मद होता है न वो उसमें बिल्कुल नहीं है आहंकार अहम बुद्धी नहीं है बिल्कुल पर आनंद के प्रचुरता से मस्त है अभी अमराज को में चेके तह पुला था कि आप किसी ओम जी कौन बताएगा तो इमराज करें मेरे बिना कौन देख सकता इसको एदिक सांदर अभी नहीं देख सकता इसको इसको स्रेस करने के लिए यह ब्रह्मगी के आहंकार उक्ति नहीं होती है पर शूर है वो देख रहा है इसको इसको मेरे बिना को इने देख सकता इसको स्रेस करता हो तो मेरे जैसे होगा तो देखेगा हो गी अचार के रहे अन्य था अधरवाइट दूरवीद ने यो मुश्किल है जानना आ आत्मा कामी भी जिन्ने इच्छाए हैं उनके द्वारा, पंदची कहता है कि बाब जर्ट, प्रकृत पुरुशी, जिन्ने अपने मन को संस्कारी तो नहीं किया है उनके गिये, तिया समार क्योंकि आसी नो अवस्थितो अचला ये वसन, खड़ा है मतलब अचला है, इसने किस प्रकार के गति, कि नरा आउटर नहीं हो सकती, महने एक कपता भी नहीं है, भीतर में कुछ गति नहीं है, चेंज नहीं है, खड़ा है, खड़ा है, दूरम रचती, किंतु कितनी भी दूर में चला जाता है, मैंने है सर्ववापी होने के नाते, शयनो याती सर्वता सुए सुए ही वो सर्वत्र जाता है एम असव आत्मा देव अब यहあ चारि भाषय में देव शबद लाए आत्मदेव यात्मा ही देव देव उने कोई काया न, भक्ती जिसमें आती है वो देव शबद मदा मदा समदो अमदश्च स्वहर्शो अफशच्षच्छ तब अनन्द प्रचर है, पर ये अनन्द को उपफग नी कर रहे है इसलिए हर्श भी है, हर्शे से विकरूत नहीं है युरुद्ध धर्मवान, अब ये निर्गुन सगुन तो सब युरुद्ध धर्मवान ये दिखता है ना कहीं नहीं जा रहा है सब जगे गया है इस तरसे आदन्दित है पर आदन्द में मतवाला नहीं हुआ है अथो अशक के तवाद ग्यातुन इसलिए जानना उसको मुश्किल है दुनिया का अबजेट एक ऐसा होता है ने तो ऐसा होता है ऐसा भी और वैसा भी ऐसा भी नहीं वैसा भी नहीं ऐसा भी नहीं होता मत अन्यो ग्यातु मर्षती मेरे बिना कोण जा सकता है इसका आचारे इसको आर्थ अभीतर से आशे समझा रहे है अस्मदा दे रेवा सुष्म उद्दे है पंडित अस्य सुष्म उद्दिवाले पंडितों के लिए सुष्म उद्दिवाले पंडितों के लिए सुष्म उद्दिवाले पंडितों के लिए अच्छी तरह जान जाते है यात्मा स्थिति गति नित्य अनित्यादि विरुद्ध अनेक धर्म उपादी कत्वाद। उपादी है सहरी हुषकी, अलग अलग धर्म है, जो है, शित्य है, गति है, नित्य है, अनित्य है, अनित्य है, अनित्य है, अनित्य है, अनित्य है, दुनिया नित्य है, उश्रुप्न है भगवाद। आदि, विरुद्ध अनेका धर्म उपादि करत्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वा इतने ही रूपो में दिख्टा है वो, चिंता मनी मने एक मनी है, उस मनी में आप देखो, आपकी जो इच्छा वो दिख्टा है, कल्पु रुक्ष्मा जैसे मांगते हैं ना, ऐसा ही चिंता मनी उता है, तो चिंता मनी आप सामने लो, हां? जो चिंता मनी मने बहुता है, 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 बहुता ह सुनाएं, नहीं, देख़ों, प्रांच के तीन पट्टियां लिया हमने, मिरर की, और उसको ऐसे ट्रेंगल में जोड़ दिया, ठीक है, और उसमें चूली, जो अरतनों की दो-चार डिजाइन वाली होती है, दो-चार फुक्ड़े लगी है बस, और उसको घुमा तो इतने डि तो इसमें रिफ्लेक्ट होगा, इसका इसमें रिफ्लेक्ट होगा, इसका इसमें रिफ्लेक्ट होगा, तो इसमें रिफ्लेक्ट होगा, तो इसमें रिफ्लेक्ट होगा, इतनी डिजाइन बने लिएगा, तुमारे निमनसत्त्य इतनी डिजाइगा, तो ऐसे चिंता मुनी नम के एक चीज है, कि जहां पर, कि मैं उदार रण गिया, चिंता मनी के लिए, कि चंता मनी नम का मनी है, मद में जो आई दिखते रहे गए वहां पर, जैसे कल्परुक्ष्यों जाके इच्छा करने होती है, चिंता मनी हाथ में लो, जो देखने चाह दिखे दो, तो इसलिए चंता मनी में जेसे विश्यरूप दिखते है, ऐसा, इओ चंता मनी वत, अभावा सते, जैसे दिखते हैं, बग्वान。 डिन्यामा कितने रूप इंफिनिट रूपे, इसलिए रूपे सी भग्वान के तो हैं, अथव दृविद्ने एतों दरशे इती, इसलिए वह कहड़ा होकर जाता है, सोगे जाता है, पहले तो ऐसे इर्थबता दिया, कारणानाम उपस्enger शय, नाम। पांठ ठीक है बंगली में? कारणा नाम है उपशमान? कारणा नाम है के कारणा नाम है? कारणा नाम है कारणा नाम है? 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 कारणा ना पर इनके पुस्तक में ठीक है, मेरे अनी स्कृइंट है, हाई राव, हाँ, पहला अच्छा है देखो, पाक्य का पहला अच्छा है, दूसरा नहीं है, हाँ, क्वोई है, तो इसमें कारण नहीं हो गें, तो इनके यह कारण नहीं आ रहे हैं, इंदिरों के सवाल है ना, नीम कि अच्छा मा शयर्नम, करन जन्नितस्य एक देश्य विज्यानस्य उपश्यमा शयानस्य भोती है, एक देश्यमा ने, जब हमेरी इंदिरों के चलती हैं, तो हमें स्थूर दुनिया ही खली दिखाए पड़ती है, फूरा स्वरूप दुनिया का नहीं दिखाए पड़ता है, भगवन को नहीं देखते पाते हम, अपनी खुली आखों से, इसलिए स्वरूप अर्थियां पर सब एक हो गया है, इस आरते में, शयानस्य भोती है, एक देशी विज्यान का उपश्यम हो गया है, यह शयानकार्थ होता है, यदाचे एगों केवल सामान्य विद्नानत्वा क्या रहेगा है वहाँ पर? जन्रल, नौलेजी इन जन्रल रहेगा है नीम में, इन पर्टिकुलर निरा, इसलिए सारी दुनिया को देख रहे हो, यहाँ सोये हुए, कबर जाता है, कहा है, इंद्रों के जब उपश्यम हो जाता है, तो ग्यान नम की चीज रहेगा है, उसमे कोई पर्टिकुलर की मेरेगे, इसलियो स्रवत्व याती इव, इसलिये स्रवट्व याती इव, इसलिये स्रजगे गया हुआ था, इदा विशेश विज्यान स्थाह, स्वें परूपन स्थित्य एवसन्, मनादी गतिशु, तद उपादी कत्वा दूरम रजती इव, कि तो जो अर्थ है ना पहले नहीं बताया ना विशेश्ट विग्यान नहीं होता है तो सामन ने विग्यान आ जाता है इसलिए स्वया हुआ सरवत्र है और खड़ा हुआ ही दूर जाता है सच यह ही वह वर्त होता है इस वता यह ही, तहीं गया में यह ही, आपने तो सर्ज्य के गया है, ठीक, यह क्रम यहाँ पर अलग हो गया, आचारका, पहले अर्थ बता के फिर कमेंटरी नहीं, अर्थ प्रसन सादारन बता दिया, फिर शेयन और इसके श्पेशयल अर्थ बता करके, तिए श्रीरम श्रीरे अनवस्थेशु अवस्तितम महांतम विभुमात्मानम मत्वाधिरो नशोचति उसका अपना कोई शरीर नहीं है पर सारे शरीरों में है वो सारे शरीरों में आत्म प्रतीती होनी चाहिए हमको और उसका अपना कोई शरीर नहीं है और शरीर कैसे है चेंजिंग चेंजिंग आनवस्तितम किन्तो आत्मा चेंजिंग नहीं है आवस्तितम आत्मा अपने स्वरूप में चेंजिंग भी नहीं है शरीर भी नहीं है उसके कोई रूप नहीं है नाम रूप नहीं है परन्तु सारे नाम रूपों में सारे शरीरों में जो की चेंजिंग है आत्मा ही है महान तम मने महान, सर्वयापी विभूम विभूम भी सर्वयापी होता है विवी दरूपे ने भहुती ही थी विवी आत्मा नम मत्वा यह अपना ही आत्मा के शुरूप चल रहा है अपना ही शुरूप चल रहा है मत्वामने जान कर भीरो जो जानने वाला है वो गये कि ज्यानी हो गया न शोचत शोख का स्थान नहीं रहता इसमें आत्म को पानिक विदी नहीं बता रहें पर रिजर्ट बता रहें शोख नहीं होता इसलिए सद विद्यानाच्य शोख नहीं रहता है यहीं रिजर्ट ही बता रहें इसमें आकाश के समद आत्म उसका शरीर क्या होगा तम आशरीर हम शरीर रेशु अब शरीर रेशु में आचारे समझा रहें देव पितर ममश्यादी शरीर रेशु देवताओं के शरीर में पितरों के शरीर में अदमी पछु पक्षी समकी शरीर में अनम स्टेशु आवस्थिती रहीतेशु शरी थो Millet थो changing changing जहसारे आवस्थितम नित्यम अभिकृतम न बदलता हुआ नित्यात्मा है मानतम, महत्वस्ते आपेख्षिक रूप में बड़ा तो बड़ा इसकी आपेख्षिक रूप में मतलो, सर्वेपी रूप में बड़ा इसलिए एक वीवु चब्दय है, विवेफुने सर्वेपी होता है, मानाने हम लोग सर्वेपी ले रहे हैं पर महानमानें बड़ होता है काली, अब बड़ा तो काया हिमाला भी बड़ा ये भी बड़ा है, ऐसा आपेख्षी बड़ा मतलो, इसलिए आचारेकर के विभु शब्द भी जोड़ दिया है, विभु कारता विभु अपिनम, आत्मानम, आत्मा गर्वनम, स्वत्व अनन्यत् आत्मा दर्शनार्थम, इसमें ब्रह्म शब्द नहीं आया है, आत्मा शब्द आया है, क्योंकि मैं हूँ ऐसे ही जानना पड़ेगा ना, अपने स्वरूप में, तो आत्मा शब्द कभी-कभी मुझे आच्छा नहीं लगता है, क्योंकि जो परिकताव में रते हैं, और आक मेरा असलियत, मेरा अपना स्वरूप, यह याद रखो, मेरा अपना स्वरूप बताय जा रहा है, हरेका, इसलिए आत्मा शब्द है यह, आत्मा शब्द है, प्रत्यक आत्मे विशे यह, वो मुख्या, आत्मा शब्द मुख्या था, भीतरी आत्मा के रूप में ही प्रस्धाइक ढने मैन अत्म करता आत्मा मेरे भीतर जो आत्मा है इसे अर्त मेरे आत्ना capital की प्राविव ओता है कि दिर्शम आत्मानम अमत्वा अभ मत्वा कारश्वों बसला कि मत्ना हूँ आयम आहम इति मत्ना मैं हूं इसी रूप में आना चे, यह सब वर्णन मेरा चल रहा है, हरे के अपने वर्णन चल रहा है, भीरो धिमाज न शोचति, शोग को सामी रेता है, नहीं एवं विदस्य आत्मविदा शोगों पहती, ऐसे आत्मविद्वान को शोग की कोई री बनते है, कारणी नहीं बनता है, अ कब से इंपर्टन थै यह कटभणीषथ का, इसमें निगेटिव पॉजिटिव दोन मता है, पॉजिटिव के लाइने, यह में वो ऐशवरूनते तेनल अभ्या, इसे भी म्लाफिविद्व में जा रहा है यह, असलिस्ट में जा रहा है, और असलिस्ट में शयारा है, इसलिस यमेव एशव रुनते तेन लभ्या, हिंदी में लिखलो, जो इसको चाहता है, उसको मिलता है, अब चाने का रथ, ठाकुर ने जो वैकुरता बोला है न, वह रथ है, शलोक एक, दो, तेईस, यमेव एशव रुनते तेन लभ्या, जो इसको चाहता है, उसी को मिलता है, ये ल इतलर अर्था ही हो गया, आप जलो, शलोप के वो, तो कि शलोप में निगेटिव सकाफी हैं, ये आत्मा, नायम आत्मा प्रचने निलभ्यो, नमे धया न भह न शुरुते न, ये व एश वुरुणते निलभ्या, त्षे इश आत्मा विवुरुणते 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 निलभ्या, त्षे मने मेकर रंश को प्रवचन नहीं कहते हैं वेद के अध्याइन को भी प्रवचन कहते हैं रटना प्रवचन मालें किसी चीज को मुह से बोलना ये प्रवचन है बहुत पढ़ना इसका आर्थ हो गया या ओई याद करना रटना रिसाइट करना या फिर ए वी इंक्रूड करलो जो फ्रप्रवचन देना यह डार्यक कर सकनी है वह पर फिर भी इससे आत्मा नहीं मिलता हाँ पर वेद कर शरोप्रवचन नहीं है दिए परोचन भनान ऐसा लोगम को छिखाना ये शन्य एसे डिरेक्ली इंकलूड नहींगें एगें अजिए खुद इसको बढ़ता है ना रटता है ना वो मीनिंग है याँ पर इसलेविन का ये प्रोचन भी इंकलूड हो सकता है पर मुख्य मिनिंग इसका है वेधा पाथी तो अपिर भी ईन्टारा चाहिए, बोभी सदंविती होंरा था इंट्रीजेंश्य विछोखो ताली था साथ्री न्यायद ओर उत्ता है और उत तो है कर आद भी नखी दो एफ जा इन बावना शुरुतेन कायर्त भात कृत सुन भी थाप्त शास्त्रा पो approximation अल्ड रोंग नालेज है इसे भी नहीं मेरता इसलिए है इसमें ऐसी चीजे बताई है जो हमारे लिए अवश्यक है देखो लॉजिक में एकोता है नेस्टरी कंडिशन एकोता है सविशेंट कंडिशन मालम है ना यह तो होना ही चाहिए पर इस पर्याप्त नहीं है अरे कामन उधारन जेता हूं है रसवी में नमक तो पढ़ना ही चाहिए पर खाली नमक पढ़ गया तो रसवी नहीं हो गई नेस्ट कंडिशन सफिशेंट कंडिशन तो यह चीज एसी के करते हैं लोग आत्म को पानी के लिए दो ओम करने होता है वे दो यद प्धमाना उनुatson ती इसलिए अतना को पाने के लिए दोवेत पड़ते हैं पर अप्र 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 शुफिशेंट उससे मिलेगा नहीं तुमको अब भीतर का आर्थे जानो इसलिए खुब वो क्या मेदा देवी जुशमनान आगा तो मेदा तौवाहन परो मेरे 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 मेर फिर मिलेगा किसे मुझे आत्मा चाहिए वरन करेगा आप ये वरन शब्द अच्छे तरह से समझ लिए वरन किसको कहते हैं ऐसे तो चाहना है चूज करना वरन करते हैं जो आत्मा को सिलेक्ट करेगा ये वरन का अच्छे वर शब्द वर कहा सुनाएं बताओं स्वयम वर शब्द नहीं सुनाएं मानि वो लड़की अपने मुताविक वर को चुन देती हैं ना अब स्वयम वर के उधारन बताओंगे दमेंटी की बत सुनी है नल दमेंटी की काया नी दमेंटी काया नल के उपर अट्रैक्शन या पैर हो गया था अब दमेंटी के पिता ने स्वयम वर शब्द शब्द काया अब बहुत से देवता लोग मुखद थे दमेंटी के रूप के करण अब देवता तो कुछी रूप बना लेते हैं तो चार देवता नल का रूप बना के आगए और नल राजा तो खुद आई ही रहे तब जब दमेंटी प्रवेश करती है तो पांच-पांच नल दिखते हैं कोई समझ जाती है कि पांच तो नल हो नहीं सकते यह देवता ही होंगे तो कि ते देवताओं में अपील कर रहे हैं आपको अपने अपने रूप में आजाओ मैं तो नल कोई चूस कर रहे हैं वो उसका राजय दूसरों ने चीन लिया था, वो जंगल में रहता था और उसका बेटा सत्यवान था और सत्यवान इतने दिल से अपने मातापित की सेवा करता था सद मैं उसको, सावीतरी को वही अच्छा लगा अब सावीत नी ने आके वापिस अपने पिता से बोला कि मैं तो देखके आई हूँ और सत्तेवान है वो तब मंत्री था उसके साथ कराजय ने मंत्री से पूछा मंत्री ने का राजय भी जेनी उनके पास भिकारी जासे हैं पर है गुनवानों बात पक्र नारजय आए या नारजय को बुलाए राजय ने तो नारजय कैसा है पर अत्त शुवलक्शेणी है पर एक साल में मरने वाला यह मुझे मालूम अब राजय से कहने लगा अठ्छा तो है पर क्या एक साल में विद्व हो जाएगी तू दूसरा वर चुन ले मैंने उसे शादी कर ली मन में दूसरा नहीं चुन सकती मेरेगा मेरे भागे होगा तो मरेगा और अगर मेरी पुन्ने होगी तो नहीं भी मरेगा नहीं मलूम का था फिर रहने लगी जब उसको तीन मालूम है बाकी तो किसको मालम नहीं सत्यवान को उसके माता बितागी अब तीन जो बाकी रहे इसने फास्टिंग शुरू कर दिया अब रच शुरू कर दिये और तीसरी दिन जंगल में लकड़ी काटने गया रोज जैसा और करते करते इसका गलानी आ गई इसने सावितिर के गोद में सी रखा परान चले गए यमराज खुद आए पूर्णेवान होने के करन यमराज खुद आए और इसके परान लेके जाने लगे सावितिर पीछ वचे जाने लगी तेरी परान वापिस में आते है कितना कुछ कई सब्सक्राइब समझाने लगे वो ठीक है ना आपको जो करना करो मैं तो पीछ पीछे जाओंगी अब करते करते यम्राज करें मैं भूत खुश हूँ तुझे जो मांगना है मांग ले तो मेरे पिता को ये मिल जाए वो मिल जाए मेरे ससुर की दृष्टी आजाए मेरे ससुर की से राजा हो जाए सब मंझोर सब मंझोर अब तुपीछा तो छोड़ तो नहीं छोड़ रहे तो जोले सत्यवान के प्राण नहीं मिलेंगे और कोई भी मांग ले इसने कहा कि मेरे पती के कुल में उनकी लाइन चेननी चेहिए तो जोले मांग ले तो मेरे बेटे नहीं उनगे तो कैसे चलेगी तो जोले तुने अपनी पुन्नाई से मुझे भी परास्त कर दिया तो जोले मैंने सत्यवान के प्राण बापिस कर दिया फिर सत्यवान जी उठा इसलिए है फटे सावी तो भी नहीं होती पुझा सब स्प्रियां उसके लिए वट की पुझा करके उस दिन तीन दिन फास्टिंग करती है पुर निमा के दिन पुझा होती है तो यह सावीतर की कथा है चूज करने का अर्थ में बता रहा है कि और मुझे कुछ नहीं चाहिए यह चूज करने का अर्थ मुझे चाहिए मने अब दूसरा उदरन लो ठाकुर का दिया हुआ एक हिश्य गुरु से रोज कर रहा है कि भगवान दिखा दो भगवान दिखा दो उसको नदी पे ले गए दुपकी लगा उसको नीचे दबा के रखा और थोड़ी देर बाद छोड़ा क्या चाहिए था एक श्वास और ऐसे भगवान चाहिए कर तुझे सब मिले तुछ लिए यह ठाकुर ने जो व्याकुलता बोली यह एक मात्र उपाए है अब जितने उपाए हम जानते हैं तुछ अब क्यों है बता व्याकुलता के लिए अब यह अनोन्य प्रोक्ते सारा शास्रपाट कर रहे हम हमरी व्याकुलता कैसे हो नीचे इसका तुम उत्तर भी लिख लो वहाँ पर वहाँ पर लिख लो चाहिए कहीं भी लिख लो दो शब्दे मेरे मन में आरे हैं एक तो अति उत्कट सर्वल्यापी सर्वग्रासी अति उत्कट सर्वग्रासी इंटेंस और कम्परहेंसिव अन्डरेजी में ठाकुर ने उधा रन दिया है कि जंगल में वाज हो है न वह छोटे जांदुरों को खा जाता है। यह भगवान के पृति ऐसी इच्छा होती है हमारी कि बागी सबरी इच्छा नष्ट हो जाती है। को इच्छा निरेगी दूसरी। अनुराग वाग। यह एकमात रूप आए। यह कटवपनियेत के अतनी बात। इसका आर्थ, शब्दों का आर्थ समझे लोग। तो कि इसी लाइन का आर्थ अनुरा ने आलग प्रकार सेक्किया है। शब्द वह ही। यम, एव, एश, बुरुनते। यम मने जिसको, आत्मा को। एव, केवल, केवल आत्मा को ही। एश, सादका, पुरुनते। यह सादक केवल जिस आत्मा को चाहता है। तेन लभ्या, उस सादक को मिल जाते हैं। मुण्डकुंडिषर्ण यही मंत्र है। और वह आचारे ने थोड़ा अलग भाष्य किया। तेन तृतिया है। उस से, उस सादक के दौरा मिलता है। और उस वरन के दौरा मिलता है। यह मुण्डक मार्त की है। उसका जो आत्मा चायन है, आत्मा ही चाहिए मुझे, उस आत्मा चायन से उसे मिलता है वो, जो आत्मा को ही वरण करता है, उस सादक को मिलता है, उस सादक को जो चायन है उसका कि आत्मा ही चाहिए उसके करण से मिलता है, ऐसे तेन के दो अर्थे बंद रहें, तेन माने उस सा अब रामनुजी नहीं इसका क्या थे के अमलम है यम उरेश क्या थे उल्टा दिये क्योंकि यम उरेश में स्वष्टत्य शब्द ही नहीं हो यम माने ये सादक इस सादक को केवल केवल शब्द कैसे लगते हैं मादूने ये आत्मा वरंड करता है भगवान जिसको पसंत करते हैं उसके सामने प्रकट होते हैं ये रामनुजी अर्थ है ग्रेश अब ग्रेश तो इसमें है ग्रेश शंकर भाष्ची में भी है चोथे लाइब में मिलता है माने क्या उस सादक को आत्मा मिल जाता है माने क्या होता है कोई लड़ पेड़े है क्या मिलने के लिए आम है क्या रतने है क्या तस्य एश आत्मा विवरुनुते तन्नु स्वाम तस्य मने उसके लिए यह आत्मा अपना स्वरूप तन्नु मने शरिर यह शरिर तो नहीं है न आत्मा को तुनो माने अपना स्वरूप प्रकट कर जेता है इसके बौदों में कितने भी साधनकरो मिलेगा माने आत्नी प्रकट होगा ना हमें का मिलेगा हम तो रहेंगे लिए मैं चला जाएगे तो भी आत्ना मिलेगा तो हमारे बौद में दोز आत्नो प्राफ़ी यही है ना तो आत्म उसमें प्रकट हो जाएगा। इसलिए जो ग्रेश जो है वो तो चोती लाहिम में है। अरे संग्या। योगी अरुइन्द क्या कहते है इसको। वाक्य लिख लो तुम दो सुंदर वाक्य लूंका। आत्म को उपर उठने का प्रहतन है भगवन दीचे उतर रहे है। स्वाज़ आत्म प्राप्ति मने हमारे भूद में आत्म का प्रकटनना। तो भगवन के कृप हो ही ना। ठाकर जोकर इश्क कृप भी नहीं मिलता। हमने कह कि हमने चाहा उसको व्यक्वल गे उसके लिए। ठाकप問 कहते हैं कि व्यक्वलता होई कि अरुन दे होगया। सुनाए ना। आरुन किसको कहते है। इसलिमी ने पूछा ओं अरुन सामने बटा है। अरुन सूर्य का नाम नहीं है। सुर्य देवता है बड़ बड़े रछ में उनका लंग्डा सारतिया, उसका नाम है अरून अरून जरूर्य का सारतिया उसका लंग्डा रूप नहीं पर तक्र को जाँशे है अब सुबह देखो तुम पूरवत के वरदेखो पहले लाल दिखता है न ? और लाल दिखने के कितने बाद सूर्य आता है देखाए कभी चालीस बैलीस मिनिक्ट यानि सूर्य से किर्णे निकली वो हमारे आँखों में जाके पहुँचेंगे ना अरे हमको कोई चीज दिखते है फट से दिखते है क्योंकि लाइट की स्पीड बहुत ज़्यादा है पर सूर्य का डिस्टनस इतना ज़्यादा है कि वहां से लाइट हमारे आँख में आने को 40-40 मिनिक्ट लगते है तो जो हमके से सूर्य दिखा उसके पहले सूर्य आगया है 40 मिनिक्ट पहले आगया है कि तो जो हमारे हाथ में पोचेगा तो उसके दिखेगा ना अब सूर्य आगया है उसके लाली हागी सूर्य का है रिफ्लेक्शन आकाश में बात लोग की उपर है कहीं भी पड़ा वो हमको दिख गया सूर्य नहीं दिखा गया इसको अरुनो दे कहते हैं दान, अंगरी जी में उशक काल, ब्राम मूर्थ यह सब इसके नाम है वहां से प्रत्यक्शे सूर्य दे तक जो काल है वो ब्राम मूर्थ कहले दिखान के लिए सरुद कुष्ट मूर्थ तो अरुनो दे माने अब क्या बच्चा है और ने में हो गया तो प्रत्यक्शे सूर्य को रोक लेगा क्या एक चालिस में तेरी सूनिट रहे ना अब ठाकुर के उधारन में उस वाकुलता को अगर मेंटेन के आमने वाकुलता इमोशन दिखान के बगवा ये ठाकुर को दरने वाकुलता होई कि मानो अरुनो दे हो गया अब सूर्य को को रोकने सकता पर जोड़ो इसमे कि उतने टाइम ते तो वाकुलता मेंटेन करनी होगी ना ये ठाकुर को अगर ये ये है ये वरन करना चूस्थिलेट करना इच्छा करना चाहना का ये अर्थ है इसके बिना दूसरे उपाए नहीं है क्योंकि हमारे इच्छा है और रजगुला खाने के भी इच्छा है अरे रजगुला छोड़ो स्त्री संग करने के भी इच्छा है अब खवान को क्पाना है हमको कहाँ से मिलेगे ये इच्च ए वग इच्च ए वो इच्च ए बड़ा बनना है छोटा बनना है कहाँ से मिलेगे सारी इच्च एए Result अगर हो गए उनमे एंमरी एक इच्च सरवक गराशी जब इच्च हो गई इसमें ने सर्वग्राशी का हमारी सारी इच्छाओं को उसमें खा लिया ठाकुर के उदर रने, अनुराग वाग तब हमको मिलेंगे हम उनके बिना नहीं रह सकते तब वो आएंगे यह हमारी मन के अवस्था जो होगी और उपाय में यह दूसरा जितने उपाय हम कर रहे हैं शास्त्र पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं इन सारे का एक के मतलब है कि हमारे मन में दूसरी कोई इच्छा न रहे है इसको पूछा था, इसमें ट्रेनिंग मने का यह ट्रेनिंग है मन की शुद्धी का यह आर्थ है और सभी जगे, सभी शास्त्र में गिता में सीदफरग्य की लक्षु में कामना है जिसके चलेगे उसको सीदफरग्य हो गया इसलिए अब इसको मैं एक दूसरे परकार से बताते हैं और वह है अमारे पूज लात्यु महराज के शब्दों में इतना बढ़िया सीदा डायरेक्ट व्यदान तोर किसी के बस नी मिलता एक दिन सुभए उनके कोई भक्त लोग आयो है बाचे चल रही है और किसी के घर जाने की बात निकली है दूपर में जाना हुआ नहीं है अब शाम को वही भक्त दूबार आयो के रहे महाराज आपकी इच्छा हुई थी ना उसके घर जाने की मेरी इच्छा मेरे कोई इच्छा नहीं हो सकती फिर के रहे तुमारे भी कोई इच्छा नहीं हो सकती एक इच्छा है तुमारे भगवान को पाने के लिए जिसको तुम आजरामर शबने जिसको तुम इच्छा समझ रहे हो यह तुमारे मन के ख्षन इक्सपंड़ में अब इस बात को समझो क्या कहना है उनको Mathematics में हम Resolution of Courses कहते कोई इच्छा है मरी का इच्छा है रजगुल्ला खाना है माने क्या हमें सुख पाना है ना तो सुख तो आत्मा में है हमको आत्मा ही पाना है हमको पता नहीं इसले रजगुल्ल में जा रहे है हमारा मन और का इच्छा हो सकती है हमें ज्ञान पाना है अरे ग्यान सुरूप तो आत्मा है इसलिए हम ग्यान को डून रहे हैं आत्मा मिलेगे तो ग्यान पाजा हुए हमें बड़ा बनना है दुनिया में सबसे सबसे बड़ा तो आत्मा ही होता है तुम आत्मा बनना होगे तुछ दुनिया में सबसे हमारी कोई भी इच्छा देखो मूल सुरूप में भगवान पानिकी इच्छा लाटु मारश बता रहे बात अच्छा हमारी मन में जो उठा है, रजगुला खाना है पांच में नीट बूलगे, दूसरे काम में लगे इसले तुमारे मन में जो उठ रहा ह, इच्छा उठ रहे है, वो शनिक स्पंद रहने time इच्छा तुमारे भी कोई निया है, बागवान को पानी की इच्छा छोड परके यह लटो महरश करे और मेरे में वो पूरी हो गये, इसले मेरे में वो भी नहीं है ये लाटु मारश का पूरा वच्छन ने पहले लाटु मारश बोल रहे हैं इसके घर जाने के इच्छा हो इतिना इच्छा मेरे मन में कोई नहीं है इच्छा होई नहीं सकती मेरे मन में फिर करे तुमारे भी मन में नहीं हो सकती तुमारे मन में एक इच्छा हो सकते भगवान को पाना है इसको छोड़ जो तुमें इच्छा प्रतित हो रही है वो तो मन के शनिस पंदन है भगवान को पानी की ही इच्छा है मेरे में वो भी पूरी हो गई है इसलिए वो भी इच्छा मेरे में नहीं ऐसा पहले जो बोला था उसका conclusion यहां पर लाया समझे कि अनुराइब गवाग को जब हमेरी इच्छा सर्वग्रास की हो जाती है हमेरी सारी इच्छाओं को खा लेती है खाली intense होई तो नहीं है intense कभी-कभी emotional ही हो जाती है पर बाकी से इच्छाओं भी रहती है दभी रहती है हुआ जाती है फिर दो मिनिट के बाद इसलिए कुछ भी पानुराइब इसलिए मैं नहीं गुदारण दिये दमयंति या सावित्री मुझे और दूसरी चीज दुनिया में कोई satisfy नहीं कर सकती है नहीं चीकिता नहीं कह दिया नहीं इसके समझ कोई गवा रही नहीं है और इसके लिए तो इम्वराज दिले कि तेरे लिए तो दर्वाजे कुली गया है है समझ में अब पाते हमाने उसके बुद में भगवान अपना सुरू प्रकिट कर देते है यही पाना है और इसलिए में इसका तेरन कायम मुंडक वाला अर्था भी बता दिया यहाँ पर किस से मिले उसको? उस इच्छा से ही मिले किसको मिले? जिसके मुन में एक मातर इच्छा थी उसको मिले किस कारण मिले? उस इच्छा के कारण ही मिले ये कठुप निश्यत का मुल्ड़क में भी कमन है पर ये कठुप निश्यत की खास बात है ना यमात्मा प्रोचने न लब्यो न मेदया न इसका मतलब प्रोचन मत करो वेद मत पढ़ो मेदा नहीं हो नीचे ऐसे नहीं हर्थ हो रहा है there are necessary conditions but not sufficient वेद पढ़ने इसके लिए के हमेरी व्यकुलता पड़े मेदा इसलिए हो के हमेरी व्यकुलता पड़े बहुत साम इसलिए सुन्द रहें के हमेरी व्यकुलता पड़े पाएंगे भगवान को व्यकुलता से ठीक है इसका आप कॉमेंट रिकल पड़ेंगे इसका मैंने बता है कि रामनुजी अर्थे तीसरे लेंका है भगवान जिसको चूज करते हैं उनके सामने प्रकुट जाते फिर बताएंगे तुम भगवान को प्यार करोगे तभी भगवान तुम को प्यार करेंगे तभी तो चूज़ करेंगे, ऐसा करके लगाएंगे उल्टा, पर वहां जाकुलता के बदले, भगवान के फेवरिट को ने, ऐसा हो जाता है, ओम सहनाववतु, सहनावभुनक्तु, सहवीर्यं करवावः, पेजस्चिनावदी तमस्तु, माविद्विशावः, ओम शांति, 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 हरहि, ओम तच्सत्, श्री रामकृष्णार पनमस्तु